करता हुआ जाएगा और एक्चुअली लाइट वेव कुछ ऐसे ही ट्रैवल करती है। अगला और थोड़ा सा हम पढ़ लेते हैं। साउंड वेव के अब अपने कितने नाम देख लिए। देखो साउंड वेव के लिए हमने क्या क्या देखा, it is a mechanical wave, बहुत सारे नेम हो गए हैं इसलिए सब पता होना चाहिए, ठीक है। देन हमने क्या देखा, it is a longitudinal wave, ठीक है। देन हमने क्या देखा कि it is an elastic wave, और क्या पता किया हमने, it is a pressure wave, density wave, ठीक है। और क्या देखा, हम इसे ये भी बोलेंगे it is a compression rarefaction wave, compression rarefaction wave. तो इतने नामों से जाना जा सकता है इसे। अब इसी चीज को पढ़ रहे हैं, जैसे हम प्रेशर वेव कह रहे हैं, साउंड वेव में कंप्रेशन और रेयरफैक्शन ट्रेवल करता है, साउंड वेव में प्रेशर का वेरिएशन ट्रेवल करता है, अभी थोड़ी देर पहले ही समझाया था। तो अब देखिए जरा, कंप्रेशन रीजन में प्रेशर भी इंक्रीज होता है, डेंसिटी भी इंक्रीज होती है, बट पूरे कंप्रेशन रीजन में कांस्टेंट प्रेशर नहीं होता, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। जैसे ये आपका एक कंप्रेशन का रीजन बना, साउंड के एयर के मॉलिक्यूल्स नियर नियर आ गए और इसका ये आपका एक रीजन बना। अब अगला रीजन ऐसा है, एयर के मॉलिक्यूल्स दूर दूर हैं, एयर के मॉलिक्यूल्स नज़दीक नज़दीक आ गए, अल्टरनेटली चीजें चल रही हैं। तो ये जो पूरा कंप्रेशन का रीजन है इसमें प्रेशर कांस्टेंट नहीं होता, इसमें मैक्सिमम प्रेशर होता है इसके मिड में। जो भी इसका मैक्सिमम प्रेशर है वो होगा in the mid of compression region. Similarly इसमें ये, ये तो लो प्रेशर है, तो सबसे मिनिमम प्रेशर होता है in the mid of rarefaction, इसे भी ध्यान रखिएगा। अब एक साइकिल देखो वेव है, उसमें हमें जरूरी हो जाता है कि एक वेव कब कंप्लीट हो रही है। जब एक कंप्रेशन बना, फिर एक रेयरफैक्शन, फिर वापस से एक कंप्रेशन बनेगा, तो रिपीटेशन तो तभी हुआ। तो जब आपका एक कंप्रेशन और रेयर, एक रेयरफैक्शन एक पोजीशन पे बन जाता है, तब उसके बाद अगेन क्या बनेगा, कंप्रेशन। तो हम क्या कह सकते हैं, एक साइकिल कंप्लीट हो गई प्रेशर वेव की, साउंड वेव की, लॉन्गिट्यूडनल वेव की, इलास्टिक वेव की, जो भी हम कह सकें, ठीक है। और मैंने शायद क्लास में भी बता दिया है आपको, one compression plus one rarefaction, अगर एक वेव है तो एक वेव की लेंथ होती है लैम्डा, तो अगर कहे one compression lambda by two, one rarefaction lambda by two, इसका ध्यान रखिएगा।
ठीक है, मैं बता चुका हूँ अनडिस्टर्ब्ड मीडियम के अंदर प्रेशर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है। यहाँ से आपके कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स आ रही हैं जिसके ऊपर क्वेश्चंस बनते हैं, इंपॉर्टेंट है ये। स्पीड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव किन चीज़ों पर डिपेंड करती है, फैक्टर्स कौन-कौन से हैं। देखो ये है हमारा जैसे एक स्पीड ऑफ लॉन्गिट्यूडनल वेव का बेसिक एक फॉर्मूला ई अपॉन रो। इसको और मॉडिफाई करेंगे प्रेशर की टर्म में, ऐसा कुछ गामा प्रेशर अपॉन रो, ठीक है, ठीक। तो ये जो गामा है ये आपकी कोएफिशिएंट ऑफ स्पेसिफिक हीट है, ठीक है, ये आपका प्रेशर है, ये डेंसिटी है, ये आप समझ लीजिए किसी एक टाइप ऑफ गैस के लिए कांस्टेंट होता है, तो वो मीडियम डिपेंडेंट है, ठीक है। ये प्रेशर और ये आपकी डेंसिटी। अब जरा यहाँ से समझते हैं, ठीक है, इससे इस पर आए हैं, आगे मैं इसके बारे में समझाऊँगा। बेसिकली अभी तो सिर्फ इसी से समझिए ई अपॉन रो, क्योंकि अभी जो मैं कंपैरिजन करवाना चाह रहा हूँ वो करवाना चाह रहा हूँ कि सॉलिड, लिक्विड और गैस में इन तीनों के अंदर स्पीड ऑफ साउंड कैसे वेरी करेगी, ठीक है। जैसे पूछा जाए पहला क्वेश्चन, किस मीडियम में साउंड की स्पीड सबसे ज़्यादा है? वैसे एक्चुअली अगर हम सोचें ना तो जितना तेजी से कंप्रेशन और रेयरफ्रैक्शन बनेंगे उतनी तेजी से साउंड ट्रेवल करेगी, ठीक है। तो कितना तेजी से कंप्रेशन रेयरफ्रैक्शन किस चीज़ पे डिपेंड कर रहा है? आपने डिस्टर्बेंस क्रिएट करा, मॉलिक्यूल्स टकराने के बाद जल्दी से वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर अगर आते हैं तो उतनी तेजी से कंप्रेशन एंड रेयरफ्रैक्शन ट्रांसमिट होगा ना। सोचो हमने डिस्टर्बेंस क्रिएट करा, मॉलिक्यूल्स नज़दीक आ गए और जैसे ही हमारा हल्का सा पॉज हुआ ये बहुत तेजी से पीछे आए, बहुत तेजी से पीछे आएँगे मतलब इनके अंदर इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत तेजी से पीछे आए। तो जैसे पीछे आएँगे तो आगे वाले से टकराएँगे भी बहुत तेजी से, तो अपना यहाँ पर रेयरफ्रैक्शन बनाएँगे और इसको मैंने यहाँ दिखा दिया, यहाँ का रेयरफ्रैक्शन बना मतलब ऐसी स्टेट कहीं बनी, तो बगल वालों पे क्या लगाएँगे, जोर से कोलाइड करेंगे तो उनमें कंप्रेशन बना देंगे, ठीक है। तो इलास्टिसिटी पे डिपेंड करता है, डेंसिटी पे भी डिपेंड करता है। अब खुद सोचिए, जिस मॉलिक्यूल की डेंसिटी ज़्यादा वो धीरे धीरे ऑसिलेट करेगा ना, डेंसिटी ज़्यादा है तो मास ज़्यादा होगा कि नहीं? सोचिए, density equals to mass upon volume, ठीक है, तो mass is density into volume. तो जितनी ज़्यादा डेंसिटी उतना ज़्यादा मास, किसी ऑब्जेक्ट का मास ज़्यादा धीरे धीरे ऑसिलेट करेगा, है ना। तो डेंसिटी ज़्यादा होने के कारण उसका ऑसिलेशन ही स्लो होगा, तो अपने डिस्टर्बेंस को आगे पहुँचाने में भी टाइम लगेगा। अभी दोनों फैक्टर्स पे डिपेंड कर रहा है और दोनों फैक्टर अपोजिट तरीके से काम कर रहे हैं, ठीक है। अगर डेंसिटी बढ़ती है, देखो आ, ये यहाँ गलत हो गया है, ठीक है। देखो ये कहता है अगर डेंसिटी बढ़ती है तो वेलोसिटी डिक्रीज होगी क्योंकि प्रोपोर्शनैलिटी इनवर्स है। अगर इलास्टिसिटी इंक्रीज करती है तो वेलोसिटी इंक्रीज करेगी। अब ये दोनों फैक्टर तो अपोजिट रिजल्ट दे रहे हैं दोनों के इंक्रीज होने से, तो क्या किया जाए? तो आपको देखना पड़ेगा कौन सा फैक्टर ज़्यादा इन्फ्लुएंसिंग होगा। एक्चुअली क्या होता है, सॉलिड लिक्विड गैस की बात करें, जैसे स्टेट चेंज होती है गैस से लिक्विड पे, तो जैसे ही आपकी स्टेट चेंज होगी तो मॉलिक्यूल्स का मॉलिक्यूलर बॉन्ड स्ट्रॉन्ग होता जाता है। देखिए गैस में जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच का जो एटॉमिक बॉन्ड है, मॉलिक्यूलर बॉन्ड है, वो वीक होगा लिक्विड से, और लिक्विड का मॉलिक्यूलर बॉन्ड जो है, एटॉमिक बॉन्ड जो है, वो सॉलिड से वीक होगा। ठीक है, तो आपके जो मॉलिक्यूलर बॉन्ड है वो स्ट्रॉन्ग है, तो आपने डिस्टर्बेंस क्रिएट करा तो वापस से मॉलिक्यूलर बॉन्ड उसे तेजी से वापस लाना चाहेगा, जितना स्ट्रॉन्ग मॉलिक्यूलर बॉन्ड उतना तेजी से वापस लाना चाहेगा। तो सॉलिड में इलास्टिसिटी उनके मॉलिक्यूलर बॉन्ड की वजह से भी होती है। थोड़ा केमिस्ट्री के लेवल पे से आप लोग समझने की कोशिश करिएगा, मेरे को इतना ज़्यादा क्लैरिटी नहीं है केमिस्ट्री की, बट इतना मैं बता सकता हूँ। ठीक है, तो मॉलिक्यूल्स वापस अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर आना चाहेंगे। ठीक है, तो इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा होगी। तो डेंसिटी अगर हम कहें एयर से लिक्विड की थाउजेंड हुई, लेकिन इलास्टिसिटी तो वन लाख से ऊपर इंक्रीज कर जाती है। यहाँ पे ये तीन गुना हुई, टेन मतलब ten raise to power three times में ten raise to power five times हो गई। अभी भी ये इसका इफेक्ट ज़्यादा होगा, मतलब हंड्रेड टाइम्स, मतलब हंड्रेड टाइम्स ज़्यादा हो गई। अंडर रूट हटाएँगे तो टेन टाइम्स ज़्यादा हो जाएगी, तो दस गुना बढ़ जाएगी। कुछ इस तरह का वेरिएशन हमें देखने को मिल जाता है। ठीक है, अब ये मैंने एक लमसम अमाउंट के अकॉर्डिंग ली है। वैसा वेरिएशन जो आपको देखने को मिल पाएगा वो करीब आपको चार गुना पाँच गुना कुछ इस तरह का वेरिएशन आएगा। ठीक है, मैंने एक टेन की पावर के टर्म्स में ऐसे ली है। अब इसी चीज़ को थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया, क्योंकि ये तो सॉलिड के लिए हम इलास्टिसिटी की टर्म में बताते हैं, इसी इलास्टिसिटी को बी बीटा कहने लगते हैं, बल्क मॉडुलस। उसको और ज़्यादा करेक्ट करते हुए लाप्लास नाम के साइंटिस्ट ने ये रिलेशन दिया कि velocity is a gamma P upon rho. Actually क्या होता है ना कि जब हम बोलते हैं तो मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के नज़दीक आते हैं, जहाँ पर क्या हुआ, प्रेशर बढ़ा, तो प्रेशर बढ़ने वाले रीजन में हीट जनरेट होती है, क्योंकि प्रेशर बढ़ेगा किसी जगह पे तो वहाँ पे टेम्परेचर बढ़ेगा, और टेम्परेचर बढ़ेगा तो वहाँ पर हीट बनेगी।
फिर यहाँ पर क्या हुआ, एक्सपेंशन हुआ, एक्सपेंशन हुआ तो यहाँ पर टेम्परेचर डिक्रीज होगा, तो यहाँ पर हीट डिक्रीज होगी, ठीक है। लेकिन ये प्रोसेस बहुत तेज़ी से होती है, तो जो हीट बन रही है और जो हीट डाउन हो रही है ये एटमॉस्फेयर में एक्सचेंज नहीं हो पाती है। इस तरह की प्रोसेस को कहा जाता है एडियाबेटिक प्रोसेस। थोड़ा बहुत आप लोग केमिस्ट्री में पढ़ रहे होगे, मतलब ऐसी प्रोसेस जिसमें हीट जनरेट जरूर हो रही होगी लेकिन इतना रैपिडली ये चीज़ हो रही है कि हीट को ट्रांसफर होने का टाइम नहीं मिल रहा है, वो होता है एडियाबेटिक प्रोसेस। ये ऊपर की रिलेशंस जो हैं वो न्यूटन ने दिए, उन्होंने कहा था ये आइसोथर्मल है लेकिन आइसोथर्मल नहीं है। तो वेलोसिटी का ओरिजिनल रिलेशन, करेक्ट रिलेशन ये बनता है, ये सही है, इससे यहाँ पर गए ये भी सही है, लेकिन इसके बीच में एक रिलेशन दिया था उन्होंने, यहाँ पे सिर्फ प्रेशर कह दिया था, वो कहना गलत था। यहाँ पे गामा पी अपॉन रो होगा। अब देखिए प्रेशर अपॉन रो, ये जो वैल्यू है ये तो एक दूसरे से रिलेटेड हो गई। प्रेशर बढ़ता है जिस जगह पे वहाँ पर डेंसिटी भी बढ़ती है। देखिए इस जगह पे प्रेशर बढ़ रहा है, यहाँ पर मॉलिक्यूल नज़दीक भी आ रहे हैं, डेंसिटी भी बढ़ रही है, तो ये रेशियो कांस्टेंट बनेगा। आप गैसेस के लिए अगर हम देखेंगे, देखो अगर कहा जाए किसी क्वेश्चन में कि किसी एक गैस में आपने प्रेशर को इंक्रीज कर दिया, ठीक है, प्रेशर को आपने इंक्रीज कर दिया, तो आप ये बताइए वेलोसिटी में क्या चेंज आएगा, तो आप बोलोगे नो चेंज, क्योंकि प्रेशर इंक्रीज हुआ है तो वहाँ पर उसी फैक्टर से डेंसिटी भी इंक्रीज हो जाएगी, उसी फैक्टर से डेंसिटी भी इंक्रीज हो जाएगी और वेलोसिटी कांस्टेंट बनी रहेगी। ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा। ठीक, मैं इसे नोट डाउन भी कर देता हूँ। If pressure, लेकिन ये गैस के लिए बात हो रही है, अगर मैं कह रहा हूँ यहाँ एयर या फिर गैस कैसे, ठीक है, if pressure of gas increases then velocity of sound remains same, क्योंकि उसका रीजन क्या होगा, प्रेशर के इंक्रीज होने के साथ डेंसिटी भी क्या होगी, इंक्रीज हो जाएगी और इस वजह से वेलोसिटी सेम रहेगी। मतलब साउंड वेव जो प्रोड्यूस हो रही है उसकी वेलोसिटी कांस्टेंट ही बनी रहेगी। ऐसा नहीं है कि प्रेशर के बढ़ने के कारण, ठीक है, आपके वेलोसिटी में कोई वेरिएशन आएगा। अगला है factors on which speed of sound depend में एक इंपॉर्टेंट फैक्टर आता है टेम्परेचर। अगर हम देखें कि सराउंडिंग का टेम्परेचर इंक्रीज हो या डिक्रीज हो, उसकी वजह से क्या इफेक्ट आएगा, एक्चुअली ये डेंसिटी से डायरेक्ट रिलेट कर जाता है। ठीक है, हम यहाँ फैक्टर देखते हैं, एक सीधा सा फॉर्मूला लिखा हुआ है मैंने, velocity is directly proportional to temperature.
ठीक है, ये प्रेशर पे डिपेंड करता ही नहीं। अगर आप इसका दूसरा फॉर्मूला देखोगे तो मिलेगा rho R T upon M. एक फॉर्मूला और बनता है gamma R T upon M. तो देखोगे ये तो हो गया मॉलिक्यूल के mass, molecular mass, R universal gas constant, ये तो टेम्परेचर पे डिपेंड कर रहा है। प्रेशर डेंसिटी के ऊपर गैस के केस में ये वाला फैक्टर तो हट जाता है, क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर आ गया। प्रेशर बढ़ा रहे हो, मॉलिक्यूल का मास तो सेम ही रहने वाला है, मॉलिक्यूल्स के मास थोड़ी बढ़ेगा। ठीक है, बस इसे यही ध्यान रखिए, अगर सिर्फ प्रेशर बढ़ाने की बात करता है तो आप यही कहोगे कि there will be no change in speed of sound. ठीक, velocity is directly proportional to temperature in under root. अगर टेम्परेचर की वैल्यू बहुत कम है 273 से तो हम ये रिलेशन ले सकते हैं। अब बहुत कम कितना, बात ये भी बहुत कम तो जीरो भी होता है कि टेम्परेचर जीरो हो तब ये यूज़ करें। हम कह सकते हैं प्रैक्टिकली टेम्परेचर की वैल्यू अगर 25 डिग्री सेल्सियस तक की रेंज में है तो हम ये फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं। फॉर्मूला क्या कहता है, velocity of sound at any temperature is equal to velocity of sound at 0 degree Celsius plus 0.61 into temperature in degree Celsius. ठीक है, ऑन इन, अब हमें यहाँ ये भी पता लगेगा अगर हम टेम्परेचर को 1 डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज करते हैं तो साउंड की वेलोसिटी 0.61 टाइम सिक्स वन टाइम के सिक्स वन फैक्टर से बढ़ जाती है। ठीक है, अगर टेम्परेचर की वैल्यू बहुत लार्ज दी है तो हमें ये फॉर्मूला यूज करना है। Again temperature is in degree Celsius. देखो प्रेशर का रिलेशन मैंने पीछे बोल ही दिया था आपको, gamma, gamma P upon rho. अगर प्रेशर इंक्रीज करेगा तो डेंसिटी भी इंक्रीज करेगी। अगर क्वेश्चन में सिर्फ बोला जाए कि प्रेशर इंक्रीज कर रहा है तो वेलोसिटी ऑफ साउंड कांस्टेंट रहेगी। ठीक है, अगर टेम्परेचर कांस्टेंट है, वो टेम्परेचर जब से प्रेशर की बात कर रहा है तो टेम्परेचर की बात करेगा ही नहीं। ह्यूमिडिटी, यहाँ बड़ा कंफ्यूजन होता है और इसको समझ भी लीजिए। देखो जो ह्यूमिडिटी है, ठीक है, ह्यूमिडिटी के फैक्टर के साथ ये लिखा जाएगा प्रेशर कांस्टेंट। वैसे हमारे एटमॉस्फेयर का प्रेशर कांस्टेंट ही रहता है, है ना। तो हम ये कह रहे हैं कि एटमॉस्फेयर में ह्यूमिडिटी बढ़ गई, बारिश का टाइम है ऐसा मान लो, बारिश हुई और ह्यूमिडिटी बढ़ गई। ह्यूमिडिटी का मतलब एटमॉस्फेयर के अंदर वाटर वेपर्स का इंक्रीज होना। अब हमारे दिमाग में क्या सोच रहती है कि water vapours are actually heavier, वो हवा को हैवी बना देते हैं। अब समझते हैं, एक्चुअली जो हमारे एयर मॉलिक्यूल है उनका मॉलिक्यूलर मास जो होता है 29 ग्राम पर मोल्स। ये आप लोग अच्छे से जानते होंगे। हमारी एयर जो है, अगर हम एयर के कॉम्बिनेशन को देखें हमारे एटमॉस्फेयर की, तो उसमें जो एयर है, ड्राई एयर जो है, उसका मॉलिक्यूलर मास ये है।
अब जैसे बारिश हुई तो मैंने एक गिवन वॉल्यूम को लिया, उस गिवन वॉल्यूम में वाटर वेपर भी ऐड हो गए, तो यहाँ हर एक मॉलिक्यूल 29 का है, यहाँ पे कुछ वाटर वेपर ऐड हो गए, तो वाटर वेपर का मॉलिक्यूलर मास 18 होता है, ये 29 से कम है। तो ये जो नई चीज ऐड हुई, आप पीछे भी पढ़ रहे हो, तो नई चीज जो ऐड हो रही है इससे एवरेज डेंसिटी डिक्रीज हो जानी चाहिए, इसलिए मॉइस्ट एयर की एवरेज डेंसिटी कम होती है as compare to dry air. ठीक है, और क्या देखा था पीछे, V is inversely proportional to rho at constant pressure ना, प्रेशर अगर कांस्टेंट हो, ठीक है, जो एटमॉस्फेयर का जनरली रहता है, हमेशा रहता है, तो at constant pressure inversely proportional to rho. ठीक है, आपसे जब भी ये बोले कि प्रेशर इंक्रीज कर दिया जाए, ठीक, आपको एक कमरे में हो, उसमें प्रेशर इंक्रीज कर दिया गया कमरे का किसी भी बाय एक्सटर्नल मीन्स, तो कहोगे कि साउंड की वेलोसिटी में क्या फर्क है? कोई फर्क नहीं है। आप प्रेशर इंक्रीज कर कैसे रहे हो? एयर के मॉलिक्यूल को नजदीक लाके प्रेशर इंक्रीज करा, आपने डेंसिटी इंक्रीज कर दी। एक फैक्टर से वेलोसिटी बढ़नी चाहिए, दूसरे से कम होनी चाहिए, और रेशियो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। ओके, इसको अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो हम वेलोसिटी को डेंसिटी की टर्म में ही, डेंसिटी के फैक्टर से ही बताते हैं फॉर एयर, प्रेशर के फैक्टर से नहीं बताते। रीजन क्या है, एक के साथ दूसरा भी वेरी कर जाता है।